नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपको बताने वाला हूँ पूर्व यानी ईस्ट दिशा में अगर आपका टॉयलेट है तो उसको क्या उपाय हम कर सकते हैं। एक्चुअली एक सब्सक्राइबर है हमारे चैनल के, उन्होंने ये क्वेश्चन पूछा था कि जो अगर ईस्ट में टॉयलेट है तो उसको क्या उपाय कर सकते हैं। तो आज देखते हैं कि आ, क्या उपाय अलग अलग हो सकते हैं इसका इम्पैक्ट कम करने के लिए। दोस्तों अगर चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसको सब्सक्राइब कीजिएगा। ईस्ट में अगर टॉयलेट है तो यहाँ पे हम देखते हैं एक सैंपल नक्शा निकालते हैं। ये है इस घर का नॉर्थ, उत्तर, साउथ, दक्षिण, ईस्ट, जिसका हम आज बात करने वाले हैं पूर्व, और ये है वेस्ट। ठीक है, आज हम ईस्ट के बारे में देखेंगे। ईस्ट में बेसिकली तीन दिशाएं होती है, मतलब मेजर तो ईस्ट है पूरा। अब इसमें जो सब direction होते हैं, एक है नॉर्थ ईस्ट और एक है साउथ ईस्ट। ठीक है, अभी नॉर्थ ईस्ट साउथ ईस्ट ये तो है। अभी ये एग्जैक्टली हमेशा मैं बताता हूँ, फिर से एक बार रिपीट कर देता हूँ, कॉर्नर में ही आएंगे ऐसा नहीं है। आपका घर स्क्वायर हो सकता है यानी चौकोनी, रेक्टेंगल हो सकता है, जो जिसको हम आयताकृति कहते हैं, लंबा हो सकता है, या फिर कुछ थोड़ा सा आगे पीछे है, फ्लैट्स है, तो वो इरेगुलर शेप्स होते हैं, उस प्रकार से हो सकता है। आपको घर के सेंटर में रुकना है, वहां पे compass से देखना है कि नॉर्थ कहाँ पे है, और उस प्रकार से आपको फिर आपके घर का एग्जैक्ट ईस्ट किधर है, साउथ ईस्ट किधर है, नॉर्थ ईस्ट, ये सब पता चल जाएगा। तो घर के सेंटर में खड़े रह के आपको डायरेक्शंस चेक करने हैं। अभी हम देखते हैं कि East direction. देखिए, अगर आपका जो टॉयलेट है, ये Toilet East direction में आता है, यानी कि एग्जैक्टली हम इतना पकड़ते हैं ईस्ट, बाकी नॉर्थ ईस्ट में आएगा और साउथ ईस्ट में आएगा पोर्शन। अब यहाँ पर टॉयलेट होना तो नहीं चाहिए क्योंकि ये नेम फेम का direction है, आपको जो सोशल कनेक्टिविटी है उसका direction है। आप जहाँ पर आप लोगों को मिलते हो बाहर, तो लोगों से मिलना जुलना, ये सभी चीज़ें जो है इसके रिलेटेड है ईस्ट। या फिर आ, आपके जो फ्रेंड सर्कल है, जो आपका सोशल कनेक्टिविटी है, ना कि सोशल वेबसाइट्स, बट आप रेगुलर किससे मिलते हो, कितने लोगों से मिलते हो, कितने इवेंट्स में आप जाते हो क्या, या जाने से आपको थोड़ी सी हिचकिचाहट होती है, तो ये सब चीज़ें ईस्ट का रहता है कनेक्टिविटी। ठीक है, अब ये कनेक्टिविटी आप लॉस्ट कर देते हो अगर इधर आपका टॉयलेट है। इसका इम्पैक्ट बच्चों पर भी होता है, ईस्ट में टॉयलेट है तो, क्योंकि ईस्ट नॉर्थ ईस्ट ये जो है बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट दिशा है, और यहाँ से आने वाली एनर्जी भी बहुत ज़रूरी होती है ग्रोथ के लिए, in terms of mental, physical, everything. हम कहते हैं कि सवेरे की धूप में खड़े रहना चाहिए, सवेरे की धूप घर में आनी चाहिए। अगर यहाँ पर टॉयलेट है तो वो ब्लॉक हो जाता है, तो वो ब्लॉकेज भी यहाँ पर क्रिएट होता है, जो कि नेम फेम है वो डिस्पोज होने लगता है, यानी कि यहाँ पर टॉयलेट आता है तो वो डिस्पोजल चालू कर देता है।
इसलिए यहाँ पर टॉयलेट नहीं होना चाहिए। अभी यहाँ पर समझिए, ये ये जो मैंने दिखाया है, इस कहीं पर भी आपका टॉयलेट आ रहा है, वो अटैच हो बेडरूम का या फिर वो कॉमन वाला टॉयलेट हो, कोई भी हो, तो उसको हम क्या उपाय कर सकते हैं। सबसे पहले ईस्ट का जो आ, मैंने आपको बेसिकली जितने भी टॉयलेट के वीडियोस है उसमें आपको बताया है कि आपको एक कांच के बाउल में अगर वो टॉयलेट सही जगह पे नहीं है तो आपको कांच के बाउल में सागरी नमक यानी कि खड़ा नमक वहाँ पे रखना है और दूसरे कांच के बाउल में आप फिटकरी भी वहाँ पर रख सकते हो। ये सबसे बेस्ट रेमेडीज है। इसके बाद में जो रेमेडी है वो है कलर वाली। अभी यहाँ पर पिस्ता ग्रीन कलर, आप ग्रीन कलर यूज कर सकते हैं, ठीक है। अभी वो पिस्ता ग्रीन रहेगा, लाइट ग्रीन रहेगा, डार्क ग्रीन रहेगा, आपके चॉइस के हिसाब से है कि आपको किस टाइप से ग्रीन वाला शेड यूज करना है, तो वो शेड आप इस दिशा में यूज कर सकते हो, ठीक है। उस टॉयलेट में टाइल्स के कलर रहेंगे, वहाँ पे दीवारों का कलर रहेगा, डोर को आप वो कलर, ये कलर्स आप वहाँ पर यूज कर सकते हो एनर्जी इनहांस करने के लिए, ओके। इसके बाद में जो रेमेडी है, इस टॉयलेट का जो फ्लोरिंग लेवल है वो आपको नीचे रखना है, थोड़ा सा ज़्यादा ऊपर नहीं रखना है क्योंकि ये ईस्ट साइड में है। इसके बाद में जो आता है आपको यहाँ पर जो टॉयलेट सीट है, अभी यहाँ पे समझिए ये टॉयलेट सीट है, ठीक है, और ये जस्ट फॉर एग्जांपल ये है नॉर्थ फेसिंग। तो हमें उपाय क्या करना है इसके लिए कि इस टॉयलेट सीट को आपको जो ग्रीन टेप आएगा, टेप मतलब जिसको हम पट्टी भी कहते हैं, टिक्सो टेप रहता है, ट्रांसपेरेंट टेप रहता है, वैसे कलर वाले टेप भी आते हैं वास्तु के लिए, आपको ऑनलाइन भी मिल जाएंगे, शॉप पे भी मिल जाएंगे। चार इंच चौड़ा टेप होता है, वो टेप आपको इस टॉयलेट सीट को इस प्रकार से लगाना है, पिस्ता ग्रीन कलर वाला, ओके। तो इस प्रकार से आप ये लगा सकते हैं। अभी ये थोड़ा ऊपर नीचे हो गया है, बट आपको ये लेवल में लेना है। और इंडियन टॉयलेट है तो चारों साइड से लगाए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, या फिर पीछे की वॉल तक आप ले सकते हो। सेम रेमेडी है आपका अगर कमोड है उसके लिए भी। कलर आपको ध्यान में रखना है, ये ग्रीन टेप लाना है आपको। अभी ये तो हो गया कलर वाला रेमेडी। अभी यहाँ पर आपको मेटल रेमेडी करना है तो आप एसएस जो मेटल स्ट्रिप होता है स्टेनलेस स्टील का वो भी मिलता है, उससे भी आप रेमेडी यहाँ पर कर सकते हो। तो ये जो रेमेडी है ये आपके ईस्ट के टॉयलेट की है। आप ध्यान में रखिए, बेसिकली जो रेमेडी है आप घर में कर सकते हो। कांच के बाउल में नमक रखना है, फिटकरी रखना है। कलर की रेमेडी है, आप कलर वहाँ पे चेंज कर सकते हो। टॉयलेट रूम कोई बड़ा रूम नहीं होता है, इजीली वहाँ पे हम कलर जो जैसा मैंने बताया वो कलर आप वहाँ पर यूज़ कर सकते हैं जो कि अच्छा रहेगा निगेटिविटी कम करने के लिए। सेम वे वहाँ पर ये आप कलर टेप भी यूज़ कर सकते हैं। अगर कलर टेप नहीं टिकता है तो आप क्या कर सकते हैं कि उस कलर का फ्लोर पेंट या फिर उस कलर का ऑयल पेंट ला ला के वहाँ पर उसका चार इंच चौड़ा पट्टी दे सकते हैं, जो कि अच्छा काम करेगा, वो भी हो सकता है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखना है, ये रेमेडीज़ आपको ध्यान में रखना है। आपका अगर टॉयलेट ईस्ट में है और उसके निगेटिव इम्पैक्ट्स अगर आपको काम कम करना है, आपको ध्यान में आ रहे है उसके निगेटिव इम्पैक्ट, तो कम करने के लिए ये चीज़ें आप इस्तेमाल कर सकते हो। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक और शेयर करना प्लीज़ मत भूलिएगा। शेयर करने से इन्फॉर्मेशन तो सब लोगों के पास जाएगा, मेरे भी व्यूज़ बढ़ेंगे। और सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। धन्यवाद दोस्तों, thank you for watching.